राजधानी दिल्ली में सर्दी का सितम लगातार जारी है। ठंडी हवाएं चल रही हैं, जिसके चलते अब गलन वाली स्थिति बनती हुई दिल्ली NCR में साफ तौर से नजर आ रही है। आज की तस्वीरें क्या हैं, हम फिलहाल इंडिया गेट के ठीक सामने मौजूद हैं। बीते कई दिनों से हम देख रहे थे कि कोहरे की वजह से लोग काफ़ी ज़्यादा सुबह के समय परेशान हो रहे थे, लेकिन आज की तस्वीरें हम आपको इंडिया गेट की दिखाएं तो विजिबिलिटी काफ़ी बेहतर नज़र आ रही है। अगर आ, मौसम विभाग के माने तो पालम और सफदरजंग पर जो विजिबिलिटी है वो 500 मीटर आंकी गई है। इसके अलावा साफ तौर से जिस हिसाब से कोहरा पड़ रहा था और जिसका सीधा असर यातायात पर पड़ रहा था, तो आज गाड़ियां अपनी रफ्तार से चल रही हैं और चूंकि कोहरा नहीं है, जिसके चलते जो स्पीड पर ब्रेक लगा था उसमें लोगों को राहत मिलती हुई साफ तौर से नज़र आ रही है। आसमान की बात करें तो आज आ, मौसम विभाग ने जानकारी दी है कि आज का आसमान पूरी तरह से साफ रहेगा, लेकिन आ, बात करें तो आज के लिए मौसम विभाग की ओर से रेड अलर्ट जारी किया गया है। Cold wave to severe cold wave, यानी कि जो ठंडी हवाएं चलेंगी वो लोगों की परेशानियां ज़रूर बढ़ाती हुई साफ तौर से नजर आएंगी। इसके अलावा अगर तापमान की बात करें तो मौसम विभाग के अनुसार आज का अधिकतम तापमान 17 डिग्री सेल्सियस, न्यूनतम तापमान 4 डिग्री सेल्सियस के आसपास रह सकता है। लेकिन जहां एक ओर लोगों को कोहरे से राहत मिलती हुई नजर आ रही है, विजिबिलिटी आज बेहतर हुई है, गाड़ियां अपनी रफ्तार से चल रही हैं, यातायात जो लगातार बीते कई दिनों से प्रभावित हो रहा था, कई सारी जो ट्रेन है वो डिले हो रही थी, फ्लाइट भी रद्द हो रही थी चूंकि कोहरा काफ़ी ज़्यादा था, लेकिन आज कोहरे से लोगों को राहत मिल रही है, विजिबिलिटी बेहतर हुई है। लेकिन जो ठंडी हवाएं चल रही हैं, आज जहां cold wave to severe cold wave के लिए रेड अलर्ट जारी किया गया है, वहीं अगर कल की बात करें तो कल के लिए भी ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है। तो निश्चित तौर पर ये रेड अलर्ट आज के लिए और कल के लिए ऑरेंज अलर्ट लोगों को जो परेशानियां हैं उसमें ज़रूर इजाफा करेगा। कैमरा पर्सन अनिल कुमार के साथ दिव्यांकर तिवारी, ABP NEWS, दिल्ली।